नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube channel Jaya kahani sansar में आप सभी का स्वागत है। राजकुमारी का स्वयंवर, यह एक मोटिवेशनल कहानी है और मुझे पूरी उम्मीद है कहानी आप लोगों को बहुत पसंद आएगी। बहुत समय पहले की बात है, एक राजा था जो कि एक बहुत बड़े राज्य पर राज करता था। उसकी एक बेटी थी और कोई बेटा नहीं था। इकलौती बेटी होने के कारण राजा अपनी राजकुमारी बेटी से बहुत प्यार करता था। उसकी बेटी अब बड़ी हो गई थी। राजा एक दिन विचार करता है कि मेरी गुणवान और सुंदर सुशील बेटी के लिए योग्य वर कैसे तलाशा जाए। राजा के मंत्री राजा को स्वयंवर करने और राजकुमारों को बुलाने की सलाह देते हैं और उनके लिए खुली चुनौती रखने के लिए कहते हैं, जिसमें गुणवान, योग्य और साहसी राजकुमार की परख हो जाए। राजा जल्दी ही अपने आसपास के सभी देशों के राजकुमारों को स्वयंवर में आने के लिए न्योता भेजता है और सभी राजकुमारों को एक निश्चित दिन राजसभा में बुलाया जाता है। आसपास के सभी देशों के राजकुमार स्वयंवर के दिन राज्य में पहुंच जाते हैं। राजा सबका बहुत स्वागत करता है। राजसभा में राजा के साथ उसकी बेटी भी उपस्थित होती है। वह बहुत सुंदर थी। सभी राजकुमार जब उस राजकुमारी को देखते हैं तो वे अपने मन में सपना बुनना शुरू कर देते हैं। राजा सभी को अपनी बेटी से परिचित करवाते हैं और कहते हैं, मेरी बेटी के स्वयंवर में पधारे सभी राजकुमारों का स्वागत है। जैसे कि आप सभी राजकुमार जानते हैं कि मेरा कोई पुत्र नहीं है, सिर्फ एक पुत्री है। इसलिए मेरी पुत्री से जिसका भी विवाह होगा उसे मैं अपनी बेटी के साथ साथ अपने राज्य का आधा हिस्सा भी दूंगा। सभी राजा और राजकुमार बहुत ज़्यादा उत्साहित हो जाते हैं। फिर राजा कहने लगा, किंतु मेरी मेरी बेटी का विवाह योग्य और साहसी राजकुमार से ही मैं करना चाहता हूँ, इसलिए आप सभी के लिए एक प्रतियोगिता है। उस प्रतियोगिता में आप में से जो भी राजकुमार सबसे पहले कल सुबह पास के जंगल में जो नदी है उसे तैर कर पार कर लेगा, मैं अपनी बेटी का विवाह उसके साथ कर दूंगा। परंतु मैं आपको एक बात बता देता हूँ कि नदी में बड़े बड़े मगरमच्छ हैं। हम सभी कल सुबह नदी के किनारे मिलेंगे। यह कहकर राजा सभा को समाप्त कर देता है और सभी को नदी के किनारे आने के लिए कहकर चला जाता है। सभी राजकुमार चिंतित हो गए। सभी को अपनी अपनी जान की परवाह होने लगी। आधे से ज़्यादा राजकुमार डर कर रात में ही अपने देश को लौट गए। सुबह राजा और राजकुमारी जब नदी के किनारे पर पहुँचे तो वे देखते हैं कि वहाँ पर बहुत थोड़े से राजकुमार ही आए हैं। राजा फिर से दोहराता है, कोई भी राजकुमार सबसे पहले इस नदी को तैर कर पार करेगा, उसे मैं अपना आधा राज्य और अपनी बेटी दूंगा। किंतु ध्यान रहे, इस नदी में बहुत बड़े बड़े मगरमच्छ भी हैं। सभी एक दूसरे को देखने लगे और कोई भी नदी में कूदने का साहस न कर सका। राजा बहुत चिंतित हो गया। तभी राजा वहाँ खड़े गांव वालों से कहने लगा कि जो भी प्रतियोगिता देखने आए हैं वो भी इसमें भाग ले सकते हैं। आप सभी में से जो कोई भी नदी पार करेगा उसे राजकुमारी से शादी करनी होगी और उसको आधा राज्य भी मिलेगा। सभी एक दूसरे को देखने लगते हैं कि कौन कूदेगा, क्योंकि सभी को पता था कि नदी में मगरमच्छ हैं। तभी छपाक से किसी के पानी में कूदने की आवाज़ आई। सभी देखते हैं कि एक गांव का लड़का जल्दी जल्दी नदी तैर कर पार कर रहा था। जैसे ही वह दूसरे किनारे पर पहुंचा, गांव वालों ने उसे उठा लिया और नारे लगाते हुए उसको राजा के पास ले आए। राजा कहने लगा, तुम बहुत बहादुर हो बेटा, मैं तुम्हें अपना आधा राज्य भी दूंगा और अपनी बेटी से शादी भी कराऊंगा। उस पर लड़का कहने लगा, महाराज, मैं आपकी बेटी से शादी भी करूंगा और आधा राज्य भी ले लूंगा, किंतु पहले मुझे यह जानना है कि मुझे पीछे से धक्का किसने दिया था। दोस्तों, इस कहानी से हमें शिक्षा मिलती है कि हमारे अंदर बहुत सारी क्षमताएं होती हैं, किंतु कई बार हम पहले ही परिणाम की चिंता करके डर जाते हैं। हमने जो बड़ा सोचा है, जो कि हमें सफल कर सकता है, उसे करने से पहले ही छोड़ देते हैं, जबकि हमारे अंदर उसको करने की बहुत क्षमता होती है। हर आदमी को कुछ भी करने से पहले डर ज़रूर लगता है, इसलिए अपने डर पर काबू पाकर हमें प्रयास ज़रूर करना चाहिए। दोस्तों, स्टोरी आपको कैसी लगी ज़रूर बताएं। अगर आपको पसंद आई है तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। धन्यवाद।